tally में आज का जो हम लोग का टॉपिक है वो interest, multi interest calculation. Multi interest calculation क्या होता है? इससे पहले वाले क्लासेस में हमने simple interest calculation सीखा, फिर उसके बाद कॉम्प्लेक्स interest calculation सीखा और लास्ट क्लास हमने जो किया उसमें compound interest calculation किया। ठीक है, जहाँ पे हम लोग एक इन्वेस्टमेंट करते थे और उसके अगेंस्ट में हमें जो इंटरेस्ट मिलता था, जो हम इंटरेस्ट रिसीव करते थे। बट यहाँ पे क्या होता है MULTI INTEREST में कि हम लोग को कुछ लोन, सपोज हम किसी बैंक से जब लोन हम लोग रिसीव करते हैं, सपोज लोन लोन हमने अप्लाई किया, लोन के लिए हमने अप्लाई किया और वो लोन मुझे मिला, तो लोन मिलने के बाद उस पर हम लोग को बैंक जो है कुछ इंटरेस्ट चार्ज करती है। तो उस इंटरेस्ट को कैलकुलेट करने के लिए हम लोग tally में उसको किस तरह से कैलकुलेट करेंगे वो हम लोग आज इस टॉपिक में सीखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं tally को। Tally को स्टार्ट करने के बाद फर्स्ट ऑफ ऑल एक कंपनी हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। सपोज इस कंपनी का नेम दे दिया MULTI INTEREST calculation. After create company first of all हमें कुछ फीचर्स ऑन करने होंगे। उसके लिए हमें क्या करना है, उसके लिए फर्स्ट हम यहाँ से फीचर्स में जाएंगे या कीबोर्ड से F11 press करेंगे, दो में से कोई एक काम हम लोग करेंगे। और यहाँ पे हम लोग को कौन से फीचर्स को ऑन करने हैं, यहाँ पे हमें अकाउंटिंग फीचर्स में जाकर ऑन करना है bill by bill for non trading account और interest calculation और यूज एडवांस पैरामीटर। इसके बारे इसके बारे में हमने पहले भी एक्सप्लेन कर दिया है, ये इन चारों ऑप्शन को क्यों ऑन करते हैं, तो इसे अभी कोई एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, आप वो वीडियो में देख सकते हो मैंने इसके बारे में क्या एक्सप्लेन किया है। और यहाँ पे हम लोग डेबिट नोट क्रेडिट नोट को भी यस कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे कंट्रोल ए करके इसको भी एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ से बैक करके अकाउंट इन्फो में जाकर कुछ लेजर्स क्रिएट करना है। पहला लेजर्स, जैसे सपोज हम यहाँ पे इंटरेस्ट पेड बोलकर एक लेजर बना लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे इंटरेस्ट पेड करना है और उसे हमने क्या किसके अंडर में रखना है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में। ठीक है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में रखने के बाद कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेंगे। उसके बाद एक बनाएंगे लोन taken from Axis Bank, suppose Axis Bank ले लिया, और इसे हमें कहाँ पे रखना है, इसको लोन और लायबिलिटीज़ में रखना है, क्योंकि ये हमारे लिए लायबिलिटीज़ है, लोन टेकन कर रहे हैं। और यहाँ पे हम लोग को मेंटेन बिल बाय बिल को यस करना है और यहाँ पे एक्टिव Interest calculation को यस करना है। और यहाँ पे ये तीनों ऑप्शन जैसे यस करते हैं उसी तरह से करेंगे। अब यहाँ पे MULTI INTEREST का मतलब क्या हुआ कि मंथ बाय मंथ हम लोग का इंटरेस्ट चार्ज करता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा, क्योंकि लोन का सपोज हमें लोन तीन महीना के लिए लिया और उसके बाद जो है बैंक जो है हमें तीन महीना का एक टाइम दी, एक महीना का टाइम दी, उस पीरियड में अगर हम लोन क्लियर नहीं कर पाते हैं तो वो हर महीने हम लोग को इंटरेस्ट अलग-अलग तरीके से चार्ज किस तरह से करेगा। फर्स्ट मंथ में सपोज उसने हमें टेन परसेंट चार्ज कैलेंडर मंथ ले लेंगे, इससे पहले हम लोग कैलेंडर ईयर लेते थे, ऑल बैलेंस ऑलवेज, और यहाँ पे हम लोग लेंगे डेट ऑफ एप्लीकेबिलिटी, मतलब इसके मतलब सडन पीरियड के हिसाब से, जैसे यहाँ पे हम लोग का तो ये ऑप्शन यहाँ पे हम लोग सिलेक्शन करेंगे फर्स्ट टर्म के लिए, फिर सेकंड, सेकंड टर्म के लिए, फिर यहाँ पे फिर से कैलेंडर मंथ लेंगे ऑलवेज ड्यू डेट इफेक्टिव, और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे वही डेट एप्लीकेबल वाला लेंगे। फिर उसके बाद फिर यहाँ नेक्स्ट में फिर फोर्टीन परसेंट दे दिया, सपोज़ यहाँ पे इसको भी कैलेंडर मंथ लिया और यहाँ पे ऑलवेज यहाँ पे डेट एप्लीकेबल ले लिया, उसके बाद फिर सिक्सटीन परसेंट लिया, फिर यहाँ पे कैलेंडर मंथ, फिर उसके बाद यहाँ पे वही सेम सब सब में सेम फीचर्स हम लोग यहाँ पे एक्टिव करते जाएंगे। एटीन परसेंट लिया, फिर उसके बाद कैलेंडर मंथ लिया, फिर उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट हम लोग फिर उसी तरह से डेट एप्लीकेबल लिया। ये फीचर्स हमने ऑन कर दिया यहाँ से। अब उसके बाद हम लोग को नेक्स्ट क्या करना है, कंपनी हमने क्रिएट किया, लेज़र भी क्रिएट कर लिया। अभी हम लोग यहाँ से बैक करेंगे, बैक करके यहाँ से चले जाएंगे वाउचर टाइप्स में। वाउचर टाइप्स में हम लोग ऑल्टर करेंगे। इससे पहले कंपाउंड वाले में हम लोग डेबिट नोट को ऑल्टर करते थे, यहाँ पे क्रेडिट नोट को ऑल्टर करेंगे। यहाँ पे ऑल्टर करके क्या यहाँ पे टाइप कर देंगे, यहाँ पे टाइप कर देंगे इंटरेस्ट पेड, और ये दोनों ऑप्शन को यस कर लेंगे। ठीक है, इतना करने के बाद अब यहाँ से हम लोग इसको बैक करेंगे। बैक करके अभी हम लोग यहाँ पे सीधे चले आते हैं अकाउंटिंग वाउचर में। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें लोन को रिसीव करना है। ठीक है, तो लोन कहाँ से रिसीव हो रहा है, लोन में हमें यहाँ पे उसके लिए हम लोग रिसिप्ट में आ जाते हैं। रिसिप्ट में आने के बाद यहाँ से F12 करके यहाँ सिंगल एंट्री को नो कर देते हैं, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर दिया। अभी यहाँ पे हम लोग loan taken from Axis bank, suppose Axis bank से हम लोग एक लाख रुपया लोन रिसीव कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे new reference L O N L L O N loan zero zero one कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग को ऑप्शन दिखेगा कैलेंडर मंथ, देखो कब से कब तक, जैसे यहाँ पे एक, एक चार से एक पाँच तक का डेट है, फिर नेक्स्ट में एक पाँच से एक छः तक, फिर उसके बाद नेक्स्ट में, फिर उसके बाद नेक्स्ट में एक छः से एक सात, फिर उसके बाद नेक्स्ट मंथ एक सात से एक आठ, फिर उसके बाद नेक्स्ट मंथ, मतलब जितने मंथ के लिए हमने यहाँ पे सेटअप किया है वो सारा यहाँ पे हम लोग को फुलफिल करना पड़ेगा। और लास्ट में जितना भी एक्स्ट्रा होगा, मतलब एक सितंबर के बाद जितना भी होगा सब में ट्वेंटी परसेंट चार्ज होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये सारा सेटअप करने के बाद यहाँ पे हम ले लेंगे, यहाँ पे डी आर देकर यहाँ पे हम लोग कैश ले लेंगे। कैश रिसीव कर रहे हैं ना हम लोग, तो यहाँ पे वन लाख कैश रिसीव हो गया हमारा, ठीक है। अब यहाँ से बैक करके जब balance sheet, balance sheet check करेंगे तो यहाँ पे बैलेंस शीट में हम लोग को कौन सा अमाउंट दिखा रहा है, हम लोग को बैलेंस शीट में ऑल्ट एफ वन करने पे one lakh cash in hand हम लोग को दिखा दिया, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग को लायबिलिटीज़ में वन लाख दिखा रहा है, ठीक है, यानी वन लाख हम लोग का लायबिलिटीज़ है। उसके बाद यहाँ से बैक करेंगे, बैक करके अभी हम लोग यहाँ से सीधे चले जाएंगे, सीधे यहाँ से हम लोग चले जाएंगे डिस्प्ले में और यहाँ से statement of account, interest calculation, interest payable, मतलब हम लोग को कितना इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, हम लोग कब तक का देखा है, सितंबर तक का। तो अभी हम लोग यहाँ पे ऑल्ट एफ टू प्रेस करेंगे, एक चार से एक नौ जब यहाँ पे करके एंटर करेंगे ना, और यहाँ पे ऑल्ट एफ वन करेंगे, यहाँ पे डिटेल्स में हम लोग को ऑल्ट एफ टू करके एक चार से एक नौ, ये एक, हाँ एक नौ, एंटर करेंगे, एंटर एंटर एंटर। ये देखो हर महीने हम लोग को कितना करके इंटरेस्ट चार्ज किया गया और कितने दिन पे किया गया। ये देखो ये जो है थर्टी मंथ थर्टी डेज़ का था, इसलिए यहाँ पे हम लोग का टेन परसेंट इसमें दिखाया जा रहा है, इसमें देखो ट्वेल्व परसेंट है, इसमें देखो फोर्टीन परसेंट है, इसमें तुम्हारा सिक्सटीन परसेंट है और इसमें एटीन परसेंट है। मतलब वन लाख के ऊपर इतना सारा इंटरेस्ट चार्ज किया गया। मतलब हम लोग जो है, ठीक है, तो हम लोग सितंबर तक देखे, यहाँ पे सितंबर तक का हम लोग को शो कर दिया, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ से फिर बैलेंस शीट में जाके जब चेक करेंगे, जब यहाँ से बैलेंस शीट में जाएंगे और बैलेंस शीट में जाके ऑल्ट एफ वन करेंगे तो यहाँ पे हम लोग का अभी भी देखो इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा है, लेकिन जब alt F twelve F alt F two press करके एक चार से एक नौ करेंगे ना, तो हम लोग को यहाँ पे ऑल्ट एफ वन करके यहाँ पे इंटरेस्ट अभी भी नहीं दिखा रहा है। ऑल्ट एफ टू एक चार से एक सात, अभी ये वही बैलेंस दिखा रहा है, लेकिन इंटरेस्ट वाला नहीं दिखा रहा है क्योंकि अभी एडजस्टमेंट किया नहीं गया है। उसके लिए हम लोग को यहाँ से एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। कहाँ पे? अकाउंटिंग वाउचर में जाके, क्योंकि जब तक हम लोग एडजस्टमेंट नहीं करेंगे क्रेडिट नोट में तो बैलेंस शीट में उसका अपडेट नहीं दिखाएगा या आउटस्टैंडिंग अमाउंट नहीं दिखाएगा। तो उसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हम लोग को फर्स्ट क्रेडिट नोट में जाना होगा। क्रेडिट नोट में जाके यहाँ पे इंटरेस्ट पेड, और यहाँ पे हम लोग को क्या करना है, यहाँ पे हम लोग को लोन वाला जैसे है, तो अभी हम लोग यहाँ पे जब इंटरेस्ट पेड करने के लिए जा रहे हैं तो हम लोग को यहाँ पे कुछ शो नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि हम लोग इस डेट में कोई इंटरेस्ट हम लोग का बना ही नहीं था। इस डेट में इंटरेस्ट कब बना? सितंबर में। सितंबर जब एंड हुआ तो बना, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इसको जो है एफ टू दबाएंगे। एफ टू दबाने के बाद यहाँ से एक दस कर दिया सपोज। अब यहाँ पे हम लोग जब लेंगे तो ऑटोमेटिकली हम लोग का ये शिफ्ट कर जाएगा। अब यहाँ पे जाकर हम लोग को इंटरेस्ट पेड ले लेना है। देखो नाइन्टी थाउजेंड टोटल इंटरेस्ट पेड बना। अब यहाँ पे बैक करेंगे और बैक करने के बाद अगेन जब बैलेंस शीट में जाएंगे, बैलेंस शीट में जाके यहाँ पे ऑल्ट एफ वन प्रेस करेंगे तो देखो अब वन लाख नाइन्टी थाउजेंड हम लोग का लाइबिलिटीज़ हो गया। मतलब अब हम लोग को कितना पेमेंट करना है, one lakh ninety thousand payment करना है। क्यों? क्योंकि हम लोग का प्रिंसिपल अमाउंट वन लाख है प्लस उसमें नाइन्टी थाउजेंड इंटरेस्ट भी है। तो अब हम लोग यहाँ से बैक करके सीधे चले जाएंगे अकाउंटिंग वाउचर में। अकाउंटिंग वाउचर में आने के बाद यहाँ पे F5 press करेंगे, यानी पेमेंट में जाएंगे और पेमेंट किसको करना है हम लोग को, एक्सिस बैंक को पेमेंट करना है। कितना पेमेंट करना है, one lakh ninety thousand payment करना है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। अभी यहाँ पे अगेंस्ट देखो, ये वाला अमाउंट पहले आएगा, उसके बाद यहाँ से इसको हम लोग कैश पेमेंट कर देंगे। कैश तो नेगेटिव दिखाएगा ही क्योंकि अपने पास कोई कैश है नहीं, कैश बैलेंस, इसलिए हम लोग का पेमेंट कर दिया। अब यहाँ से बैक करके जब जाके हम लोग बैलेंस शीट में चेक करेंगे, ऑल्ट एफ वन करेंगे, ठीक है। अब यहाँ से बैक करेंगे, डिस्प्ले में जाएंगे, डिस्प्ले में जाके जब यहाँ पे स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट अकाउंट में interest calculation, इंटरेस्ट पेएबल, अभी ऑल्ट एफ टू करो, एक चार से एक नौ करो, कोई इंटरेस्ट नहीं आएगा क्योंकि हमारा जो इंटरेस्ट बना था वो इंटरेस्ट क्लियर हो गया। तो ये था हमारा MULTI INTEREST CALCULATION, ठीक है, जिसमें मल्टीपल टाइप से हम लोग एवरी मंथ का हम लोग इंटरेस्ट मालूम कर सकते हैं। पर इससे पहले जो हमने किया था वो हम लोग का डेबिट पे था कंपाउंड, ये पर क्रेडिट पे है, मतलब एवरी मंथ कितना बनेगा ये हम लोग का यहाँ पे फ्लैक्चुएट कर देगा। तो ये था हमारा आज का topic. That's all, have a nice day.